Astrology एक डिवाइन नॉलेज है जो हमारे ऋषियों ने बनाई हज़ारों साल पहले। डिवाइन नॉलेज मतलब एक दैवी विद्या है। तो Astrology का मतलब है एस्टर प्लस लॉगस। एस्टर कहते हैं नक्षत्र को, या इसी को कॉन्स्टिलेशन भी कहा जाता है, और लॉगस माने स्टडी, उसका अध्ययन, यानी नक्षत्रों का अध्ययन जो है वो Astrology कहलाता है। लेकिन एक्चुअली डेफिनेशन इसकी इस तरह है कि ग्रहों के निरंतर परिवर्तन से, ग्रहों में निरंतर परिवर्तन होता रहता है, वो अपनी ऑर्बिट्स में घूमते रहते हैं, तो उनके निरंतर परिवर्तन से पृथ्वी पर जो प्राणी जगत है उसमें कुछ न कुछ चेंजेस होते रहते हैं। वो चेंजेस किस तरह के होंगे? शारीरिक, मानसिक और आत्मिक, यानी फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल उसमें चेंजेस होते रहते हैं। इसको Astrology कहा जाता है। तो प्राणी जगत के अलावा और बहुत सारी चीज़ों पे ग्रहों के परिवर्तन से चेंजेस होते हैं, जैसे कि वर्षा, बाढ़, आंधी तूफान, इसके अलावा बवंडर और भूकंप आना और खेती है, फसल है, इन सब राजनीति, इसके ऊपर भी असर पड़ता है। तो इन सब चीज़ों को मिलाकर जो चेंजेस होते हैं सारे को Astrology कहा जाता है। Astrology में ब्रह्मांड आपने सुना है, ब्रह्मांड 360 डिग्री का एक गोला है जो एक्चुअली एक अंडाकार है, एक्लिप्टिकल है, लेकिन उसको कैलकुलेशन के इजी को इजी करने के लिए ऋषियों ने उसको एक सर्किल मान लिया, एक वृत्त मान लिया जो 360 डिग्री का एक गोला है। इस 360 डिग्री को में बराबर बराबर दूरी पर उन्होंने 27 नक्षत्र रखे, यानी बराबर बराबर दूरी पे 27 नक्षत्र स्थापित किए। नक्षत्र क्या है? नक्षत्र जो है वो तारों के समूह हैं। कुछ प्रोमिनेंट स्टार्स को उन्होंने नक्षत्र कहा, जो बराबर बराबर दूरी पर 27 जगह उन्होंने स्थापित किया, वो 27 नक्षत्र कहलाए। और 27 नक्षत्रों में सवा दो नक्षत्र मिलाकर ऋषियों ने देखा कि एक आकृति बन रही है, एक कोई फिगर ऐसी बन रही है, तो उसको उन्होंने राशि नाम दिया। तो 12 राशियां हैं ब्रह्मांड में, 27 नक्षत्र और 12 राशियां हैं। तो सवा दो नक्षत्र को मिलाकर एक राशि हुई। अब जैसे पहली राशि मेष राशि है, इसका आकार उन्होंने ऋषियों ने जो देखा कि एक मेढ़े के आकार का या भेड़ के आकार का था। दूसरी नंबर की राशि वृख राशि है, तो उसका आकार एक बैल की तरह था। और जैसे सिंह राशि है पांचवी नंबर, तो उसका उसकी आकृति एक सिंह की, शेर की तरह थी। ऐसे करके उन्होंने देखा कि जितनी राशियां हैं वो किसी न किसी आकृति से बन रही हैं। तो ऐसे करके उन्होंने 27 नक्षत्र और 12 राशियां बनाई ब्रह्मांड में।
जो स्थिर हैं, उस ब्रह्मांड में स्थिर हैं। अब सूर्य के चारों तरफ जो नौ ग्रह हैं ये सब घूम रहे हैं, तो वो अपनी अपनी ऑर्बिट्स में, अपने अपने पथ पर, मार्ग पे घूमते जा रहे हैं बराबर। तो हर एक की अपनी अपनी एक ऑर्बिट है। जैसे पृथ्वी की जो ऑर्बिट है, तो पृथ्वी की ऑर्बिट से 9 डिग्री ऊपर और 9 डिग्री अंदर की तरफ का जो एरिया है या एक बेल्ट बनती है, उसमें सारे ग्रह जितने हैं, नौ ग्रह, ये सब घूमते जा रहे हैं। तो उसको एक्लिप्टिक कहा, उसका नाम रखा गया एक्लिप्टिक। उस ये तीन इंच की जो बेल्ट है उसमें सारे ग्रह घूम रहे हैं और ये ग्रह जो हैं वो पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमते हैं। सिर्फ दो ग्रह ऐसे हैं जो राहु और केतु, जो जिनकी वक्र गति है या रेट्रोग्रेड मूवमेंट है, जो पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमते हैं। अब 27 नक्षत्र आप देखिए कि 27 नक्षत्र 360 डिग्री का एक को कवर करता है। और ऋषियों ने एक चीज़ और बताई कि एक डिग्री की वैल्यू उन्होंने 60 मिनट्स रखा। 60 मिनट्स या 60 कला मिनट्स को उन्होंने कला कहा, और एक मिनट में 60 सेकेंड या उसको विकला वर्ड बताया। तो ये घड़ी का जो मिनट सेकेंड है उससे फ़र्क चीज़ है, वो चीज़ नहीं है। उन्होंने फ़िलहाल एक डिग्री की वैल्यू 60 मिनट्स और एक मिनट की वैल्यू 60 सेकेंड रखा। अब देखिए 27 नक्षत्र 360 डिग्री को कवर करता है, तो एक नक्षत्र जो है वो 27 से डिवाइड करें 360 को, तो ये एक बार पूरा गया, तीन बार पूरा गया, यहाँ 9 डिग्री बचा। अब एक डिग्री बराबर 60 मिनट्स, तो 9 इंटू सिक्सटी फाइव फोर्टी आया, जो 27 से डिवाइड करने से 20 टाइम्स जाएगा, तो 13 डिग्री 20 मिनट का एक नक्षत्र हुआ। इसका मतलब कि ग्रह अगर पहले नक्षत्र के 0 डिग्री से ट्रेवल करे चले, तो एक नक्षत्र कवर करने में उसको 13 डिग्री 20 मिनट का एरिया, 20 मिनट की दूरी तय करनी पड़ेगी। इस तरह से उन्होंने बताया। अब देखिए एक नक्षत्र में उन्होंने कहा कि चार चरण होते हैं। आपने कई बार सुना होगा कि जैसे किसी बच्चे का जन्म हुआ, रोहिणी नक्षत्र में मान लीजिए जन्म हुआ, अब वो कहते हैं कि रोहिणी नक्षत्र में तीसरे चरण में जन्म हुआ, सुना होगा आपने इस चीज़ को। तो एक नक्षत्र के उन्होंने चार चरण बताए। एक नक्षत्र का यहाँ से यहाँ तक है, उसमें एक दो तीन चार चरण हैं, तो 27 नक्षत्र में कुल मिलाकर 108 चरण हो गए। अब एक नक्षत्र की वैल्यू देखिए 13 डिग्री 20 मिनट है, तो एक चरण की वैल्यू कितनी होगी? तो एक चरण को अगर हम एक चरण से डिवाइड करें, यानी चार से डिवाइड करें 13 डिग्री 20 मिनट को, तो ये आता है 3 डिग्री 20 मिनट का। यानी एक चरण को ट्रैवल करने में, उतनी दूरी चलने में ग्रह को 3 डिग्री 20 मिनट का एरिया कवर करना पड़ेगा। तो ये राशियाँ और जो नक्षत्र हैं, इनके डिग्रीज एक्चुअली वो ग्रहों के मूवमेंट को बताती हैं, कितनी दूर चले। आज ग्रह इस राशि में आपने सुना होगा, अब सूर्य इस राशि में है, एक महीने के बाद दूसरी राशि में चला गया। इसके मतलब कि एक राशि उसने 30 डिग्री ट्रैवल किया, अगले महीने दूसरी राशि में चला गया।
बारह राशियाँ देखिए, सत्ताईस बारह राशियाँ थ्री सिक्सटी डिग्री है तो एक राशि की वैल्यू थ्री सिक्सटी अपॉन ट्वेल्व यानी तीस डिग्री की एक राशि हुई। अब बारह राशियाँ इज इक्वल टू सत्ताईस नक्षत्र, पूरा ब्रह्मांड कवर कर रहे हैं, तो एक राशि की वैल्यू सत्ताईस अपॉन ट्वेल्व सवा दो नक्षत्र आएगी, जो हम आपको पहले बता चुके हैं कि ऋषियों ने सवा दो नक्षत्र मिलाकर एक राशि बनाई। ये इस तरह से हुआ। ये जो ग्रह हैं ये पश्चिम से पूर्व दिशा में मूव कर रहे हैं। पहले बताया कि इनकी अपनी अपनी ऑर्बिट्स है, उसमें घूमते जा रहे हैं निरंतर, और सिर्फ राहु केतु वक्र गति से घूमते हैं। तो एक एक ये बारह राशियाँ जो हैं वो इसमें बारह राशियाँ चौबीस घंटे में कवर होती हैं। इस तरह से कवर होती हैं कि पृथ्वी देखिए, सूर्य का चक्कर जो है वो 365 डेज एंड 6 आवर्स, तीन सौ पैंसठ दिन और 6 घंटे में सूर्य का एक चक्कर लगाती है, इसको रिवॉल्यूशन कहते हैं। और अपनी ही एक्सिस पे भी घूमती है, अपनी एक्सिस पे बराबर घूमती जा रही है और सूर्य का भी चक्कर लगाती जा रही है। तो अपनी एक्सिस पे जो घूमती है वो 24 आवर्स में घूमती है और 365 डेज एंड 6 आवर्स में वो सूर्य का चक्कर लगाती है। तो अपनी एक्सिस पे घूमने को उसको रोटेशन और सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने को रिवॉल्यूशन कहते हैं। रोटेशन से दिन और रात होते हैं और रिवॉल्यूशन से ऋतुएं या क्लाइमेट चेंज होती रहती है, ये सब आप जानते होंगे। तो 12 राशियां जब 24 आवर्स में अपनी एक्सिस पे घूम रही है पृथ्वी, तो 12 राशियां कवर करती है 24 घंटे में, तो एक राशि कवर करेगी 2 घंटे में, चौबीस पॉइंट ट्वेल्व। इस तरह से चूँकि पश्चिम से पूर्व दिशा में पृथ्वी घूम रही है, तो हमेशा आपको पूर्व दिशा में ईस्ट डायरेक्शन में कोई ना कोई राशि हर दो दो घंटे पे उदय होती दिखाई देगी। उसको कहते हैं उदय होना। राशि एक अपनी चेंज होती जाएगी, हर दो दो घंटे पे नई राशि आती चली जाएगी। इस तरह से आपने देखा।